अस्सलामु वालेकुम Pyare dosto. दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक allah ke wali यानी सरकार mehboob le ilahi Hazrat nizamuddin awliya, जो यकीनन Delhi के बादशाह हैं। प्यारे भाइयों, आज मैं आप सभी को सरकार mehboob le ilahi के हवाले से दो ऐसे वाकयात सुनाऊंगा, दो ऐसी करामत बताऊंगा कि शायद आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। और यकीनन जो भी सरकार mehboob le ilahi से मोहब्बत करते हैं, जो भी अल्लाह के वली से मोहब्बत करते हैं, जो अल्लाह के महबूब बंदों से मोहब्बत करते हैं, इंशाअल्लाह वो जरूर पुकार उठेंगे कि निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के वलियों की शान बहुत ही ज्यादा आला मुकाम रखती है, यानी हम अल्लाह के वलियों की शान को बयान नहीं कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, एक मर्तबा सरकार mehboob le ilahi यानी Hazrat nizamuddin awliya रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब हो जाती है, बहुत ही नाजुक हालात बन जाते हैं। ऐसे वक्त में सरकार mehboob le ilahi के पास कोई आता है और आकर यह बात कहता है कि हमारे ही शहर के अंदर एक गैर मुस्लिम है जो लोगों का इलाज करता है, अल्लाहू आलम वो क्या पढ़ता है, ना जाने वो क्या पढ़कर दम करता है, लेकिन जिस भी बीमार के ऊपर वह पढ़कर दम करता है उसको शिफा मिल जाती है। आप भी जाकर उससे एक मर्तबा इलाज करवा लीजिए, हो सकता है आपको भी शिफा मिल जाए। लेकिन दोस्तों, आप इस चीज को सोचिए कि सरकार mehboob le ilahi जो है वो यकीनन अल्लाह के महबूब बंदों के अंदर शुमार होते हैं, लेकिन बावजूद इसके आप उस गैर मुस्लिम के पास गए। मैं आप सभी को बता दूं, यहां जान लीजिए आप इस चीज को कि अल्लाह के जो वली होते हैं उनकी नजर जो होती है वह बहुत दूर तक होती है। तो प्यारे दोस्तों, सरकार mehboob le ilahi उस गैर मुस्लिम के पास जाते हैं और उसे जाकर अपनी बात बताते हैं। जिस तरीके से वह सबका इलाज करता है उसी तरीके से वो सरकार mehboob le ilahi का इलाज करता है, यानी कुछ कलमात पढ़ता है, उसके बाद दम कर देता है और सरकार mehboob le ilahi को शिफा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, उसके बाद सरकार mehboob le ilahi उससे यह बात कहते हैं, यानी उस गैर मुस्लिम से बात कहते हैं कि तुम्हारे कलाम के अंदर इतना असर क्यों है, इसकी क्या वजह है, तुम कौन से कलमात पढ़ते हो, तुम कौन सा अमल करते हो। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह वाले ने यह बात पूछी तो जो गैर मुस्लिम था उसने यह बात बताई कि मैं अपने नफ्स का उल्टा करता हूं, यानी अगर मेरा नफ्स कहता है कि मैं ठंडा पानी पी लूं तो मैं उसका उल्टा करता हूं, यानी मैं गर्म पानी पीता रहता हूं। अगर मेरा नफ्स कहता है कि सो जा तो मैं उसका उल्टा करता हूं, मैं जागता रहता हूं, यानी मैं हर एक चीज का उल्टा करता हूं। और इसी वजह से मेरी जबान के अंदर वह तासीर आ चुकी है, मेरी जबान के अंदर वो कुव्वत, वो ताकत आ चुकी है कि जब मैं कुछ बोलता हूं तो पूरा हो जाता है। प्यारे दोस्तों, इतना ही सुनना था कि सरकार mehboob le ilahi ने उस गैर मुस्लिम के कान में सिर्फ एक बात बोली, फिर कुछ नहीं बोला, और जो बोला वो यकीनन वो गैर मुस्लिम बोला।
यानी वो गैर मुस्लिम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। Pyare dosto, वहां जो लोग मौजूद थे वह सभी देखकर हैरान हो गए, हक्का बक्का रह गए, क्योंकि दोस्तों बात ही कुछ ऐसी थी। यह चीज देखने के बाद आपके जो मुरीद थे, जो आपके चाहने वाले थे, जो आपसे मोहब्बत करने वाले थे, उन्होंने सरकार mehboob le ilahi से यह बात पूछी कि सरकार, अभी तक तो यह गैर मुस्लिम था, यह अचानक से मुसलमान कैसे हो गया, ये ईमान वाला कैसे हो गया? आपने इसके कान के अंदर क्या बात पढ़ी, आपने इसके कान के अंदर क्या बोला? Pyare dosto, सरकार mehboob le ilahi ने यह बात कही, मैंने कुछ नहीं पढ़ा, मैंने तो सिर्फ इतना ही कहा कि तुम अपने नफ्स का उल्टा करते हो। क्या तुम्हारा नफ्स ये कहता है कि तुम मुसलमान हो जाओ? क्या तुम्हारा नफ्स ये कहता है कि तुम ईमान वाले हो जाओ? तो ये जो गैर मुस्लिम था इसने मना कर दिया और यह बात कही, नहीं नहीं, मैं मुसलमान नहीं होना चाहता हूं। तो यह बात सुनने के बाद सरकार mehboob le ilahi ने यह बात कही, तो फिर अपने नफ्स का उल्टा कर जो तू हमेशा करता है। सरकार mehboob le ilahi का इतना बोलना था कि इसने अपने नफ्स का उल्टा किया, यानी कि ये नहीं चाहता था मुसलमान होना, लेकिन फिर इसने अपने नफ्स का उल्टा किया और ये ईमान वाला हो गया, मुसलमान हो गया। Pyare dosto, सरकार mehboob le ilahi अपना इलाज करवाने नहीं आए थे, बल्कि उसका इलाज करने के लिए आए थे। यहां अगर हम ये सोचें कि सरकार mehboob le ilahi गैर मुस्लिम के पास क्यों गए, तो इसकी असल वजह तो अल्लाह जाने। लेकिन Pyare dosto, जो चीज हमें नजर आती है वो यही नजर आती है कि किसी ईमान वाले का, किसी अल्लाह के बंदे का, किसी मुसलमान का ईमान डगमगा ना जाए। ये मंजर देखकर कि गैर मुस्लिम के अमल से शिफा मिल जाती है। बेशक शिफा देने वाली जात अल्लाह की है, इसीलिए सरकार mehboob le ilahi उस गैर मुस्लिम के पास गए थे ताकि उसे वह कलमा पढ़ा सकें। और जो यह बात कह रहे थे कि गैर मुस्लिम हैं तो वह आज से गैर मुस्लिम नहीं बोलेंगे, आज से वह यह बात कहेंगे कि एक अल्लाह वाला है, और जब वह दुआओं के लिए हाथ को उठाता है तो यकीनन बड़ी से बड़ी बीमारियों का इलाज हो जाता है। तो Pyare dosto, ये सरकार mehboob le ilahi की एक शान है। तो Pyare dosto, ये सरकार mehboob le ilahi की एक शान है, ये आपकी एक जिंदा करामत थी जिसको यकीनन बहुत से लोगों ने देखा, आपका मुरीदों ने भी देखा। और मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं एक और वाकया जो सरकार mehboob le ilahi के हवाले से बहुत ही ज्यादा मशहूर है। यानी Pyare dosto, हम सभी जानते हैं कि जो हमसे बड़े हैं, जो अक्ल रखते हैं, जो शऊर रखते हैं और जो इस्लाम की समझ रखते हैं, यानी जो हमारे बड़े उलमाए किराम है, उनका यह कहना है कि सैयदों की ताजीम करो, और यकीनन सैयदों की ताजीम जो है वह हमारे ऊपर फर्ज है। और अगर हम सैयदों से मोहब्बत नहीं करते, उनकी ताजीम नहीं करते हैं, तो यकीनन गुनाह के हकदार होंगे। तो Pyare dosto, आज का जो वाकया है वह सैयद के हवाले से है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सरकार mehboob le ilahi जो हैं वो यकीनन आले रसूल हैं, सैयद घराने से ताल्लुक रखते हैं और अल्लाह के बहुत पाए के वली हैं। Pyare भाइयों, जब सरकार mehboob le ilahi की विलादत का वक्त आया, उस वक्त आपकी अम्मी जान बदायूं में थी। आप सभी को बता दें, बदायूं में एक औरत थी जिसको लाइलाज बीमारी थी।
यानी उसने हर तरह का इलाज करके देख लिया था, लेकिन उसकी बीमारी खत्म नहीं हुई। मैं आप सभी को बता दूं, वो जो औरत थी वह यह बात जानती थी कि सैयदों की ताजीम करनी चाहिए, सैयदों की इज्जत करनी चाहिए, सैयदों से मोहब्बत करनी चाहिए। और उसने यह भी सुना था कि सैयदों की खिदमत की जाती है और अगर सैयद खुश होकर हमारे लिए दुआ कर दें तो हर ला इलाज बीमारी जो होती है उसके अंदर शिफा मिल जाती है। Pyare dosto, वो जो औरत थी वह सरकार mehboob le ilahi की वालदा की खिदमत में हाजिर हुई और जब आपकी विलादत हुई, यानी जब आपकी पैदाइश हुई, तो आपको उन्होंने ही गुस्ल दिया। प्यारे मुसलमान भाइयों, यहां पर एक बहुत बड़ी चीज देखने को मिली कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। मैं आप सभी को बता दूं, वो जो औरत थी जब सरकार mehboob le ilahi को गुस्ल दे रही थी तो Pyare dosto उसकी जो छींटें थीं वो उसके जिस्म के ऊपर आ गई और यकीनन आप जानकर हैरान रह जाएंगे, यानी वो जो बीमारी थी जिसका हर जगह इलाज करवा लिया था, सरकार mehboob le ilahi के गुस्ल देने की बरकत से आपके जो पानी के छींटे उसके ऊपर पड़े तो दोस्तों उसकी जो बीमारी थी वह जड़ से खत्म हो गई। ये सरकार mehboob le ilahi की शान है जिसको हम समझ नहीं सकते। ये अल्लाह के वलियों की शान है जिसको समझना यकीनन नामुमकिन है। अल्लाह ने अपने महबूब बंदों को बड़ा ही आला मकाम दिया है और यकीनन अल्लाह के बेशुमार वली आए हैं और यकीनन आते रहेंगे। ये अल्लाह के वलियों की शान है कि वो जब दुआओं के लिए हाथ को उठाते हैं तो उनकी दुआएं रद्द नहीं होती। और यही अल्लाह के वलियों की शान है कि जिसके ऊपर नजर पड़ गई उसकी तकदीर चमक जाया करती है। इसीलिए अल्लाह के वलियों के बारगाह में जाया करो तो अदब से जाया करो, मोहब्बत से जाया करो और वहां जाकर फैज हासिल किया करो। अल्लाह के बंदों की बारगाह में अल्लाह की रहमत बरसती है। और यकीनन यह बात बिल्कुल सच है कि जब अल्लाह के वलियों की बारगाह में आप कुछ देर के लिए बैठेंगे तो यकीनन आपको महसूस होगा कि वहां पर बड़ा ही सुकून रहता है। Pyare dosto, यकीनन अल्लाह के वलियों की बारगाह में सुकून नहीं रहेगा तो कहां रहेगा? बेशक अल्लाह के घर के अंदर भी सुकून रहता है और अगर हम मोहब्बत के साथ, अदब के साथ नमाज की अदायगी करें तो इंशाअल्लाह हमें नमाजों के अंदर भी सुकून मिलेगा। Pyare dosto, अल्लाह के वलियों की शान है कि वो कांसे के अंदर आना सागर ले आते हैं। अल्लाह के वालियों की यह शान है कि वह बारह साल तक दाना नहीं खाते हैं। अल्लाह ke wali की शान है कि जिनको गुस्सल देने की बरकत से जिस्म की जो लाइलाज बीमारी थी वह खत्म हो जाती है। अल्लाह के वलियों की यकीनन बेशुमार करामतें हैं और जिसको समझना इंसान के बस की बात नहीं है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अगर आप अल्लाह के वलियों के चाहने वाले हैं, सरकार mehboob le ilahi के चाहने वाले हैं, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और इतना शेयर कीजिएगा कि दुनिया वालों को मालूम पड़ सके कि अल्लाह ke wali यकीनन बड़ी शान वाले होते हैं।